हेलो दोस्तो मेरा नाम है सुमित राठी और आज सभी को मैं एक बहुत इंपोर्टेंट जानकारी देना चाहूँगा आपको जानकारी किया है दोस्तो करोना को लेकर बहुत सारा कन्फ्यूजन फैला हुआ है लोग नॉर्मल फ्लू कफ हो जाता है तो उसके अंदर और करोना के अंदर डिफ्रेंशेट नहीं कर पारें नॉर्मल खासी जो खामें उनको लग रहा है करोना हो गया तीन बाते दो बाते बताऊंगा जो कोरोना के लिफी बहुत इंपोर्टेंट आप जान पाओगी कि करोना वास्तों में क्या है आपको को कोरोना है या नहीं है देखिए तीन प्रकार की खासी हो सकते हैं, दो प्रकार की खासी आपको होगी, पहला नॉर्मल खासी, नॉर्मल खासी मतलब सूखी खासी, अगर आपको सूखी खासी हो रही है लगातार, सिर्फ खासी है सूखी, तो उसका मतलब वो खासी आपको पॉलुशन से हैं, तो आपको डरने क शिम्टम से यह allergic हो सकता है, यह आपको allergy की खासी रहेगी, तीसरा condition क्या बनता है दोस्तों, आपको कफ रहेगा, खासी आएगी, बलगम के साथ में, नाक आपका बहेगा, और mild fever भी रहेगा, आपको बुखार भी रहेगा, यह normal flu का case हो सकता है, अब यह flu कोई भी हो सकता है, flu म example बता दू, सबसे main जो चीज है, कोरोना को आप कैसे differentiate करोगे, कोरोना जब भी आपको होगा, खासी सूखी रहेगी और तेज बुखार होगा, सूखी खासी, तेज बुखार, और कुछ-कुछ आपके joints में pain भी होगा, तो वो main चीज है दोस्तों, आपका सांस जो है, वो भी type का flu हो सकता है, बट तेज खासी, सूखी खासी, तेज बुखार और सांस फूलना, ये कोरोना के prime symptoms है, main ये आपके लक्षन हैं दोस्तों, आपको डरने की बिल्कुल भी जरुरत नहीं है, इससे कोई tension मतलो, अच्छा अब एक important बात more बता देता हूं आपको, जो normal अगर system weak है, sugar है, diabetes है, उनको problem देता है, और ये sanitizer का लफडा और अचकल sanitizer के पीछे भाग रहे हैं, mask के, attention मतलो, normal साबुन से आदो, एक दम चकाचा करोगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, डरना आपको नहीं है, और एक और बात है दोस्तों, खासने और चीकने के, मैं एक आपको तरीका बता देता हूँ, जो सबसे effective रहेगा, हम कैसे चींकते हैं, कैसे खासते हैं, अची, इस प्रकार से, और आप आसपास जितने भी होते हैं, सब को लपेट लेते हैं, और जब हम ऐसे खासते हैं, दोस्तों, क्या होता है, जो हमारे droplets हैं, वो हातों में रहती हैं, और हा